तो हेलो गाइस, कैसे हो आप? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम अपने सभी रिटेलर भाइयों को बताएंगे इस महीने की पांच नई अपडेट। तो भाइयों फर्स्ट अपडेट ये है कि यदि अभी तक आपने Jio pos Plus के नए वर्जन को अपडेट नहीं किया तो प्लीज़ प्ले स्टोर पर जाइए और Jio pos Plus के नए वर्जन को अपडेट कर लें। टेलीग्राम पर भी मैंने लिंक दिया था और बताया था कि Jio pos Plus का नया वर्जन आ चुका है तो आप अपडेट कर लें। तो भाई अभी तक आपने अपडेट नहीं किया तो अपडेट करें, इसमें आपको कुछ भी चेंजिंग नहीं मिलेगी। यदि आप jio आधार ई के वाई सी से एक्टिवेशन करते हैं तो पहले आपको जो रिटेलर है उन्हें अपनी आधार ई वेरिफिकेशन करनी होगी। यदि आपका जो ऑप्शन ओपन नहीं होता, यदि आपने पहले से रिटेलर आधार ई वेरिफिकेशन कर लिया है तो आपका जो ऑप्शन ओपन हो जाएगा, आप अच्छे से इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। और यदि आपका जो ऑप्शन ओपन नहीं होता, कैसे रिटेलर आधार ई वेरिफिकेशन करनी है, इसके रिगार्डिंग मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई है, आप देख सकते हैं। लिंक उसका मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जो सेकंड अपडेट ये है कि Airtel Mitra App का भी नया अपडेट आ चुका है। यदि आप मित्रा ऐप यूज़ करते हैं तो आप उस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से अपडेट कर सकते हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने एप्लीकेशन को अपडेट किया, अभी मैं आपको ओपन करके बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन मैंने ओपन कर लिया। इसमें भी हमें कुछ नया चेंजिंग देखने को नहीं मिला। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन पर, यहाँ से आप एक्टिवेशन करते हैं कस्टमर की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैं इस ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ऐसा होता था कि पहले जो ऑप्शन बहुत स्लो काम करता था, तो अभी जैसे आप यूआईडी आधार कार्ड से एक्टिवेशन करेंगे, आधार बेस्ड बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन से, तो एक्टिवेशन बहुत फास्ट हो जाती है। पहले आपको कस्टमर का आधार कार्ड नंबर भरना होता है, फिर कस्टमर का फिंगरप्रिंट लगाना होता है, कस्टमर की फ़ोटो खींचनी होती है, ऑटोमेटिक ही सभी कस्टमर का जो भी एड्रेस है वो आ जाता है। लास्ट में रिटेलर को अपना फिंगरप्रिंट लगाना है और सिम एक्टिवेट आप आसानी से कर सकते हैं। आप दो मिनट के अंदर ही एक्टिवेशन का प्रोसेस कंप्लीट करके कस्टमर को सिम चालू करके दे सकते हैं। तो आगे बात आती है थर्ड अपडेट के बारे में। तो भाई वो जैसे जैसे मंथ आता है तो एफआरसी प्लान भी नए आ जाते हैं। तो अभी बात करते हैं jio के एफआरसी प्लान्स के बारे में। jio का सेम एफआरसी प्लान है, टू थर्टी नाइन का एफआरसी है। यदि आप एमएनपी करते हैं तो आपको टू ट्वेंटी रुपीज़ कमीशन मिलेगा और यदि आप नॉर्मल सिम एक्टिवेट करते हैं तो आपको वन हंड्रेड फोर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास कमीशन मिलता है। और कस्टमर को one point five G B data daily मिलता है, अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है, ट्वेंटी एट डेज़ की प्लान की वैलिडिटी होती है। और अभी बात करते हैं फोर्थ अपडेट के बारे में। जो फोर्थ अपडेट है एयरटेल एफआरसी प्लान्स के ऊपर है। जो सबसे एयरटेल का छोटा एफआरसी प्लान है वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का, जो न्यू सिम पर काम करेगा। यदि आप नया सिम एक्टिवेट करते हैं तो आपको सिक्सटी रुपीज़ कमीशन मिलेगा, कस्टमर को अनलिमिटेड कॉलिंग मिलेगी, टू जी बी डाटा एक बार मिलेगा, ट्वेंटी एट डेज़ की प्लान की वैलिडिटी रहेगी। और जो सेकंड प्लान है ये भी नया सिम पर काम करेगा, टू सिक्सटी फाइव की एफ आर सी है, one seventy one rupees retailer को कमीशन मिलेगा, अनलिमिटेड कॉलिंग मिलेगी, वन जी बी डाटा डेली मिलेगा, कस्टमर को ट्वेंटी एट डेज़ की प्लान की वैलिडिटी होगी। और यदि आप एम एन पी करना चाहते हैं तो आपको टू नाइन्टी नाइन के प्लान से एफआरसी करनी होगी। इसमें कस्टमर को अनलिमिटेड कॉलिंग मिलेगा, डेढ़ जी बी डाटा डेली मिलेगा, ट्वेंटी एट डेज़ की प्लान की वैलिडिटी रहेगी और रिटेलर को two hundred eighty three rupees commission मिल जाएगा। तो भाइयों ये रहे एयरटेल के तीन F R C plan. I hope कि आप इस एफ आर सी के साथ ही नया सिम और M N P SIM activate करेंगे। आगे बात आती है फिफ्थ अपडेट के ऊपर। जो फिफ्थ अपडेट है वो आई वी आई के एफ आर सी प्लान के ऊपर। जो वी आई का सबसे छोटा एफ आर सी प्लान है वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीज़ का। इसमें कस्टमर को अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है, टू जी बी डाटा एक बार मिलता है, सिक्सटी फोर रुपीज़ रिटेलर को कमीशन मिलेगा। और जो वी आई की सेकंड एफ आर सी है टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ की, इस एफ आर सी से आप नॉर्मल सिम और M N P SIM activate कर सकते हैं। कस्टमर को unlimited calling plus one G B data daily मिलेगा, ट्वेंटी एट डेज़ की प्लान की वैलिडिटी रहेगी। यदि आप नया सिम एक्टिवेट करते हैं तो आपको वन एट्टी रुपीज़ कमीशन मिलेगा और यदि आप एम एन पी करते हैं तो आपको टू सिक्सटी रुपीज़ कमीशन मिलेगा। और जो थर्ड लास्ट एफ आर सी आती है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ की, इस एफ आर सी से भी आप नॉर्मल और M N P SIM activate कर सकते हैं। यदि आप नया सिम एक्टिवेट करते हैं तो आपको वन एटी रुपीज़ कमीशन मिलेगा और यदि आप एम एन पी कर देते हैं तो आपको टू हंड्रेड एटी रुपीज़ कमीशन मिलेगा। इसमें कस्टमर को अनलिमिटेड कॉलिंग मिलेगी, one point five G B data daily मिलेगा, ट्वेंटी एट डेज़ की प्लान की वैलिडिटी रहेगी। तो भाइयों ये थे फाइव अपडेट। आई होप कि आपको कंप्लीट वीडियो समझ आ चुकी होगी। किसी अन्य प्रकार की आपको सहायता चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और अभी तक आपने मुझे टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो ज़रूर फॉलो करें। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।